So we were discussing about the breast cancer और उसमें we were discussing about the treatment, जिसमें कार्सिनोमा इन साइटू का ट्रीटमेंट हमने देख लिया था। और now we are going to discuss about the stage one और स्टेज टू। उसमें मैंने आपको बताया था कि जो सर्जरी है वो मेन स्टे ऑफ ट्रीटमेंट है स्टेज वन और स्टेज टू का, ठीक है। First of all is breast conservation surgery. इसमें हम क्या करते हैं कि जो ब्रेस्ट कैंसर होता है उसको रिमूव करते हैं और उसके इर्द गिर्द जो वन सेंटीमीटर हमारा होता है नॉर्मल टिशू उसको भी रिमूव करते हैं, ठीक है। ब्रेस्ट कैंसर को जो हमारा नज़र आ रहा है आपको, फॉर एग्जांपल टू सेंटीमीटर का आपको मैस नज़र आ रहा है, आपने क्या करना है वो टू सेंटीमीटर का मैस और उसके साथ साथ जो उसकी वन सेंटीमीटर मार्जिन है उसको भी रिमूव कर देना है, ठीक है। One centimetre normal breast tissue उसको भी रिमूव कर देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसको रेडियोथेरेपी देनी है ताकि लोकल रिकरेंस ना हो डिजीज़ की, ठीक हो गया। लेकिन कब आपने ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं करनी? जब मल्टीफोकल ट्यूमर हो, ठीक है। For example this is the breast और आपको जो ट्यूमर नज़र आ रहा है वो आपको मल्टीफोकल, मतलब यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो इस केस में आप ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं कर सकते, ठीक है। या ऐसा ट्यूमर है जो कि निप्पल को इन्वॉल्व कर रहा है या एरियोला को इन्वॉल्व कर रहा है, तो उस केस में भी आप ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं करते, क्योंकि इसकी मेन वजह आपने एक चीज़ याद रखनी है कि जो स्किन होती है ना वो निप्पल और एरियोला के लेवल पे ना बिल्कुल जुड़ी होती है नीचे टिश्यू के साथ, ठीक है। जबकि जो बाकी वाला हिस्सा होता है ना वहाँ पे वो स्किन जो है सेपरेट होती है, थोड़ी ऊपर करके होती है और नीचे फैट टिश्यू वगैरह होता है और फिर इस तरह से, तो मतलब ना उन स्किन बिल्कुल जुड़ी होती है जो निप्पल और एरियोला, और उस लेवल पे अगर कैंसर हो ना उसमें तो वो बहुत जल्दी मेटास्टेसिस करेगा स्किन के अंदर। तो इस वजह से जो निप्पल और एरियोला का कैंसर अगर है ना तो उस केस में आप ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं कर सकते, ठीक हो गया। तो ये चीज़ होती है। इसमें we have the types इसकी होती हैं, या तो लम्पेक्टमी प्लस रिकंस्ट्रक्शन करते हैं, मतलब वो जो लम्प है उसको हम रिमूव कर देते हैं और फिर रिकंस्ट्रक्शन बारे बाकी हिस्से की कर देते हैं। तो लम्पेक्टमी प्लस रिकंस्ट्रक्शन करेंगे, लेकिन इसकी रिकरेंस रेट ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। या हम क्वाड क्वाड्रेक्टमी करते हैं, मतलब कि एक क्वाड्रेंट रिमूव कर देते हैं। ये हमारी फॉर एग्जांपल ब्रेस्ट है तो इसके फोर क्वाड्रेंट्स होते हैं, ठीक है, फोर क्वाड्रेंट्स होते हैं।
तो हम क्या करेंगे, वो जो फॉर एग्जांपल लम्पेक्टमी में हम क्या करेंगे, for example this is the lump, upper outer quadrant में आपको एक लम्प फील हुआ है, आप क्या करोगे, आप उस लम्प को रिमूव कर दोगे, ठीक है, that is lumpectomy, ठीक है। लेकिन अगर आप एक क्वाड्रेंट को रिमूव कर रहे हो ना, या तो एक लम्पेक्टमी कर दो, अगर आप पूरे क्वाड्रेंट को रिमूव कर रहे हो ना ब्रेस्ट के, तो this is क्वाड्रेक्टमी, ठीक है, प्लस रिकंस्ट्रक्शन, मतलब कि वो वाले हिस्से को आप रिकंस्ट्रक्ट कर दोगे। रिकंस्ट्रक्शन कैसे करते हैं मैं आपको आगे बताऊंगी। या तो तीसरा आपके पास ऑप्शन होता है वाइड लोकल एक्सीजन, ठीक है। तीन तीन चीज़ें क्या है, lumpectomy, quadrantectomy, wide local excision. तो ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस आपका क्या है, वाइड लोकल एक्सीजन, क्योंकि इसके रिकरेंस के चांसेस कम होते हैं। तो अगर पेशेंट कहता है ना हाँ मैंने ब्रेस्ट, कहती है कि मैंने ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी करनी है, तो फिर आप जो है ना सबसे अच्छा वाला करोगे, that is wide local excision plus reconstruction plus आप क्या करोगे लेवल टू जो एक्सिलरी क्लियरेंस, मतलब लेवल वन और level two axillary lymph nodes को रिमूव कर दोगे, ठीक है, और इसके साथ साथ उसको पोस्ट ऑप रेडियोथेरेपी पर रखोगे। तो ये बहुत अच्छा जो है ना ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी में आप ये सब कुछ अगर करते हो ना तो ये बहुत अच्छी बात होती है रिकरेंस को ना करने के लिए। तो इसके अलावा उन्होंने क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन बताया कि अगर पहले से उसकी सर्जरी हुई थी, सेम ब्रेस्ट की रेडियोथेरेपी हुई थी, अब दोबारा से आप उसकी ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं करोगे, उसको कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स हैं, रेडिएशन फैसिलिटीज़ नहीं है, क्योंकि आपने पोस्ट ऑप रेडिएशन करनी है, अगर रेडिएशन फैसिलिटीज़ ही नहीं है तो इस ऑपरेशन को करने का कोई फ़ायदा नहीं है, पेशेंट फॉलोअप पे नहीं रख सकता, ठीक है। और हमने दो तरह से दो तरह दो दफ़ा हमने ब्रेस्ट कंजर्वेशन कोशिश कोशिश की है, लेकिन फिर भी ट्यूमर सेल्स पॉजिटिविटी आ रही है। तो इन सब केसेस में हम जो है ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी के अलावा कोई सर्जरी करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर पेशेंट कहता है कि मैं ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं करवाना चाहता, तो फिर आप उसको ऑप्शन दोगे मैस्टेक्टमी, ठीक है। तो मैस्टेक्टमी जो है हम तब करते हैं जब ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं कर सकते, और ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी कब नहीं कर सकते वो मैंने सारे आपको कॉजेज़ बता दिए हैं। फॉर एग्जांपल मल्टीफोकल ट्यूमर है, जगह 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 ट्यूमर बना हुआ है, इतना बड़ा लार्ज ट्यूमर है, फोर सेंटीमीटर से बड़ा है, ठीक है, या डक्टल कार्सिनोमा इन साइटू है, या लोकल या लोबुलर कार्सिनोमा इन साइटू है, उस केस में आप मेस्टेक्टमी करते हो। अब मेस्टेक्टमी की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, simple mastectomy, extended simple mastectomy या मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी, ठीक है। इसमें से सबसे अच्छा जो है that is modified radical mastectomy. Breast conservation surgery में कौन सा सबसे अच्छा था? Wide local excision. Mastectomy में सबसे अच्छा कौन सा है? मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी, ठीक है।
तो सिंपल मेस्टेक्टमी में आप क्या करोगे, जितना भी ब्रेस्ट टिश्यू है उसको रिमूव कर दोगे, निप्पल एरियोला कॉम्प्लेक्स को रिमूव कर दोगे और स्किन को भी रिमूव कर दोगे। एक्सटेंडेड में क्या करोगे आप, level one axillary lymph nodes भी कर दोगे साथ में, ठीक है। सिंपल मेस्टेक्टमी में आपने एक्सिलरी लिम्फ नोड्स को नहीं छेड़ना, एक्सटेंडेड में आपने क्या करना है, लेवल वन लिम्फ नोड्स को भी क्लियर कर देना है। मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी में हम क्या करेंगे कि सारी की सारी breast, whole breast, skin, nipple areola, fat जितना भी है एक्सिला में, फेशिया जितना भी है एक्सिला में, और लेवल टू लिम्फ नोड्स तक, ठीक है। तो सिंपल में क्या है, सिंपल स्किन है, nipple areola complex, breast tissue. Extended में क्या है, हमने level one axillary lymph nodes plus add कर दिया। और मॉडिफाइड में क्या है कि आप लेवल टू तक करो, फैट और फेशिया एक्सिला का सारा रिमूव कर दो और बाकी सारा वही होल ब्रेस्ट और स्किन निपल एरियोला, ठीक है। तो ये है मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी। एक और होता है जिसको हम कहते हैं हेलस्टीड रेडिकल मेस्टेक्टमी। ये आजकल इसलिए परफॉर्म नहीं किया जाता, इस वजह से मैं इसके ऊपर नहीं जा रही। लेकिन इसमें हम क्या करते हैं कि इसमें ना मसल्स भी रिमूव करते हैं, pec major major minor muscles, इनको भी रिमूव कर देते हैं। जितने भी लिम्फ नोड्स होते हैं एक्सिला के, थ्री लिम्फ नोड्स, उनको भी कर देते हैं, ठीक है। तो लिम्फ नोड्स कौन से होते हैं मैंने आपको बता दिए हैं। जो लेटरल टू पेक माइनर होंगे level one, posterior to pec minor two और मीडियल टू पेक माइनर थ्री। तो कौन कौन से हैं, simple mastectomy, extended simple mastectomy, modified radical mastectomy और हैलस्टेड रेडिकल मेस्टेक्टमी। कौन कौन सी चीज़ें कैसे कैसे हम इंक्रीज़ करेंगे, बस सिंपल में अगर बताऊं, सिंपल में आपने स्किन तक रहना है, एक्सटेंडेड में आपने लेवल वन नोड्स रिमूव करने हैं, मॉडिफाइड में लेवल टू तक फेट और फैश ऑफ एक्सिला, और हैलस्टेड में आपने क्या करना है, थ्री तक लिम्फ नोड्स और पेक मेजर माइनर भी रिमूव कर देना है। अब हम ये स्टेप्स करेंगे मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी के, क्योंकि हम ज़्यादातर यही परफॉर्म करते हैं। तो मैंने आपको सर्जरी में दो ऑप्शंस बताए हैं, या तो आप पेशेंट को ब्रेस्ट कंजर्वेशन का ऑप्शन दोगे या मेस्टेक्टमी का ऑप्शन दोगे। मेस्टेक्टमी में भी जो कौन सा आप देते हो, मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी मोस्टली आप करते हो, ठीक है। तो जो है मैंने आपको बता दी कब आपने ब्रेस्ट कंजर्वेशन सर्जरी नहीं करनी। तो अब जो है मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी के स्टेप्स क्या हैं। ऑब्वियसली सबसे पहले प्री ऑप ऑपरेशन सारी प्रिपरेशन होती है पेशेंट की, उसमें आपने पेशेंट को एनेस्थीसिया देना है, जनरल उसको सुला देना है, बिल्कुल जनरल एनेस्थीसिया दे दे के फिर आपने उसकी पोजीशन सेट करनी है। पेशेंट को आपने बिल्कुल सीधा लिटा देना है, उसके हेड एंड को थोड़ा सा एलिवेट कर देना है, ठीक है। और ऑब्वियसली ब्रेस्ट का जो टिश्यू है उसको फुली एक्सपोज होना चाहिए, तो जो आर्म है उसको एबडक्ट कर देंगे। एबडक्ट मतलब जिस साइड का ऑपरेशन, जिस साइड की ब्रेस्ट निकालनी है उसके आर्म को जो है एबडक्ट करके साइड पे ले जाएंगे ताकि जो है वो हमें सब कुछ नज़र आ जाए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल तो हमने क्या किया, जनरल एनेस्थीसिया दिया पेशेंट को, देखें बिल्कुल सीधा लटाया हुआ है, उसके हेड एंड को देखें हमने एलिवेट किया हुआ है, यहाँ पे अगर आपको नज़र आ रहा हो थोड़ा सा एलिवेट किया हुआ है, और उसके बाद हमने जो आर्म है उसको एबडक्ट एबडक्ट करके साइड पे ले जाना है। अब हमारी ब्रेस्ट टिश्यू बिल्कुल एक्सपोज, आपको देखें बिल्कुल सामने ब्रेस्ट नज़र आ रही है। उसके बाद हमने क्या किया, हमने जो है यहाँ पे दिया इंसिजन, ठीक है, ये आपको इंसिजन नज़र आ रहा है इस तरह करके ऐसे, दिस इज़ एलिप्टिकल इंसिजन, ठीक है। तो इंसिजन हमने कौन सा दिया, एलिप्टिकल इंसिजन, ठीक है। तो एलिप्टिकल इंसिजन में आप मुझे दिखा बताएं कि इसमें निप्पल और एरियोला को कुछ हो रहा है? नहीं। एलिप्टिकल इंसिजन इसलिए देते हैं ताकि हमारा निप्पल और एरियोला जो है वो ज़रा बच जाए, ठीक है। तो एलिप्टिकल इंसिजन दिया। फिर हमने क्या किया, ये जो हमने ये वाला फ्लैप है ना, जब ये काट दिया तो ऑब्वियसली ये फ्लैप बन जाएगा, ये फ्लैप बन जाएगा, तो इसको उठा के ऊपर ले जाएंगे और इसको उठा के नीचे ले जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको नज़र आ रहा है, ये वाला देखें, एलिप्टिकल इंसिजन देने के बाद रेज्ड फ्लैप, ये ऊपर चला गया फ्लैप के नीचे चला गया, निप्पल और एरियोला उधर ही हैं, उनको कुछ भी नहीं हमने किया, ठीक है। तो रेजिंग द फ्लैप्स, तो इसमें क्या होता है, स्किन और सबक्यूटेनियस अपर फ्लैप जो है उसको हमने ऊपर कर दिया, लोअर फ्लैप को नीचे कर दिया। कहाँ पे कर दिया, upper flap is raised to the clavicle, ऊपर क्लाविकल है, नीचे रेक्टस एब्डोमिनस मसल है, हमने एनाटॉमी पढ़ते हुए देखा था। तो upper flap is raised up to the clavicle and lower flap is raised up to the rectus abdominis muscle, ठीक है। इतना ही करना है, इसके आगे वाली लाइंस छोड़ दें इस तरह। फिर हमने क्या किया, जब हमने इस तरह किया तो आपको नीचे नज़र आ गया ये वाला सारा ब्रेस्ट टिश्यू, ठीक है। ब्रेस्ट टिश्यू, ब्रेस्ट टिश्यू नज़र आ रहा है, ये जो ग्रीन में कर रही हूँ, इसके नीचे जितना भी होगा वो ब्रेस्ट टिश्यू होगा। तो after raising the flaps, breast tissue along with the axillary tail is removed. तो वो देखें आपको यहाँ पर रिमूव करके बताएंगे, ये देखें जितना भी ब्रेस्ट है उसको आपने रिमूव कर दिया, ठीक हो गया। फिर अब जैसे मैंने आपको बताया मॉडिफाइड रेडिकल मेस्टेक्टमी में आपने क्या क्या रिमूव करना है, whole breast, skin containing nipple and areola, तो इसके साथ साथ skin containing nipple and areola भी बाहर आ गया, ठीक है।
अब क्या रह गया? Fat and fascia of axilla रह गया और axillary lymph nodes up to the level two रह गए। तो अब तो आगे क्या होगा? एक्सिलरी क्लियरेंस। तो एक्सिलरी क्लियरेंस करेंगे जिसमें हम उसका फैट, उसका फेशिया, उसके lymph nodes up to the level two हमने रिमूव कर देने हैं। लेकिन कौन से स्ट्रक्चर्स हैं जिनकी हमने एहतियात करनी है? ये आपके यूक्यू भी है कि कौन से स्ट्रक्चर्स का हमने ख्याल रखना होता है ड्यूरिंग this operation. तो आपको पता है कि we have here two muscles which are very much important. एक है सेरेटस एंटीरियर और दूसरा है लैटिसिमस डोर्साई। सेरेटस एंटीरियर को जो नर्व सप्लाई करती है that is long thoracic nerve, और लैटिसिमस डोर्साई को जो नर्व सप्लाई करती है that is thoracodorsal nerve. तो हमने इन दोनों नर्व्स का ख्याल रखना है, क्योंकि अगर लॉन्ग थोरेसिक नर्व ख़राब होगी तो सेरेटस एंटीरियर ख़राब हो जाएगा। थोरेको डोर्सल नर्व्स आपको यहाँ पे मिलेंगी, तो अगर आप उसको इंजरी कर देंगे उसकी तो नर्व तो लैटिसिमस डोर्साई का फंक्शन ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से आपने इन दोनों चीज़ों का ख्याल रखना है। इसके अलावा आपने एनाटमी में देखा था एक्सिलरी वेन भी थी यहाँ पर, तो उसका भी ख्याल रखना है। इन चीज़ों का ख्याल रखना है, axillary vein, long thoracic nerve supplying the serratus anterior and thoracodorsal nerve supplying the latissimus dorsi. ठीक हो गया। उसके बाद ऑब्वियसली आपने सारा कुछ रिमूव कर दिया है, अब आपका कोई काम है नहीं, तो आप क्या करोगे, वहाँ पे दो ड्रेन्स डाल दोगे और वूंड को बंद कर दोगे, तो आपकी हो गई सर्जरी कंप्लीट। तो क्या क्या किया, सबसे पहले आपने एनेस्थीसिया दिया, जनरल एनेस्थीसिया, पेशेंट की पोजीशन रखी, सुपाइन पोजीशन, हेड एंड उसका एलिवेट कर दिया, आर्म को एबडक्ट कर दिया। फिर आपने एलिप्टिकल इंसीजन दिया, दो फ्लैप्स बन गए, रेजिंग फ्लैप्स किया, upper up to the clavicle, lower flap up to the rectus abdominis. उसके बाद आपने जितना भी ब्रेस्ट टिश्यू है उसको रिमूव किया, एक्सिलरी टेल को रिमूव किया। फिर आपने एक्सिलरी क्लियरेंस की, उसमें आपने सारा फैट, फेशिया और lymph nodes up to the level two remove कर दिए। लेकिन आपकी किन दो स्ट्रक्चर्स का ख्याल रखा, long thoracic nerve and nerve to the latissimus dorsi और एक्सिलरी वेन. उसके बाद आपने क्लोजर कर दिया बाय प्लेसिंग टू ड्रेन्स और उसके बाद आपने वूंड को क्लोज कर दिया। ठीक है, so these are the steps of modified radical mastectomy, so easy. तो सेंटिनल लिम्फ नोड बायोप्सी मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो पहला लिम्फ नोड होता है जहाँ पे ट्यूमर जाता है अपनी लिम्फेटिक ड्रेनेज के वक्त, उसको कहते हैं सेंटिनल लिम्फ नोड। तो हमने क्या करना है, हमें कैसे पता चलेगा कि ये वाला लिम्फ नोड जो है वो पहला वाला है जहाँ पे ट्यूमर जाएगा। हम क्या करते हैं ड्यूरिंग सर्जरी क्या करते हैं कि हम एक ब्लू डाई डाल देते हैं। ठीक है, वो ब्लू डाई जो होता है जहाँ पे सबसे पहले जाएगा तो उसको हम गैमा कैमरा से देख लेंगे।
तो हमें पता चल जाएगा हाँ ये वाली जगह है जो कि सेंटिनल लिम्फ नोड है। तो अगर हमने वो ब्लू डाई डाला और वहाँ पे वो कैंसर सेल्स ने ले लिया और वो पॉजिटिव आ जाते हैं, तो उसी वक्त हम उनको कैंसर सेल्स को रिमूव करेंगे और ये भी सोचेंगे कि इसके आगे भी कैंसर गया हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर वो ब्लू हमने डाई डाला और सेंटिनल जो फर्स्ट लिम्फ नोड्स थे वो नेगेटिव है मेलिग्नेंसी के लिए, तो इसका मतलब हम सोच सकते हैं कि कैंसर अभी लिम्फ नोड्स तक नहीं गया। समझ आ रही है ना इस बात की? तो इससे हमें पता चल जाता है। पोस्ट ऑप कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? हीमाटोमा बन सकता है which is most common, seroma बन सकता है अगर वहाँ पे ब्लड इकट्ठा हो गया है, सीरस फ्लूइड इकट्ठा हो गया, उसने बना दिया सेरोमा, हीमाटोमा, और वहाँ पे इन्फेक्शन हो सकता है। जो फ्लैप्स हैं जो हमने उठाए हुए थे स्किन फ्लैप्स दो, उनके अगर बाद में ब्लड सप्लाई सप्रेस नहीं होती, ब्लड सप्लाई उनको नहीं मिलती किसी भी वजह से, तो वो फ्लैप नेक्रोसिस हो सकती है। नर्व्स की इंजरीज हो सकती है, अगर लॉन्ग थोरेसिक नर्व डैमेज होगी, सेरेटस इंटीरियर ख़राब होगा तो विंगिंग ऑफ स्कैपुला होगा। अगर थोरेकोडोर्सल नर्व की इंजरी हो सकती है, और अगर वहाँ पे लिम्फ लिम्फ नोड्स का हमने प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया है तो एडेमा ऑफ the arm हो सकता है, ठीक हो गया। ब्रेकियल प्लेक्सस की और ब्रेकियल वेजल्स की इंजरी हो सकती है, एनेस्थीसिया के कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, ठीक है। तो ये सारी हमारी हो गई कॉम्प्लिकेशंस। रिकंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रेस्ट, जब हमने सारा ब्रेस्ट टिश्यू रिमूव कर दिया, बेचारी फीमेल को कुछ तो प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिलिकॉन प्रोस्थेसिस इम्प्लांटेशन कर सकते हैं, जो कि जस्ट लाइक ब्रेस्ट टिश्यू जो है वो इन्फ्लेटेबल होता है और वो एक ब्रेस्ट की शेप दे देता है। सिलिकॉन प्रोस्थेसिस इम्प्लांटेशन, या जो हमारा मसल था ना लैटिसिमस डोर्साई है उसका फ्लैप यूज़ कर सकते हैं, या ट्रांसवर्सस एब्डोमिनिस जो मसल है उसका फ्लैप यूज़ कर सकते हैं, रेक्टस एब्डोमिनिस का फ्लैप यूज़ कर सकते हैं, ऑटोलोगस ग्राफ्ट यूज़ कर सकते हैं। So this is how we reconstruct the breast, ठीक हो गया। फिर after surgery we have the chemotherapy. तो वन और टू स्टेज के लिए हम क्या करते हैं कि कीमोथेरेपी देते हैं, ठीक है। तो कौन सी ड्रग्स हैं जो कीमोथेरेपी में यूज़ होती हैं वो यहाँ पे लिखी हुई हैं। वी हैव द इधर लिखी हुई है, देखिए कि डिपेंड करता है हमारा जो कैंसर सेल्स हैं वो हर टू पॉजिटिव हैं, ईस्ट्रोजन रिसेप्टर पॉजिटिव हैं, ये क्या है। लेकिन हमारी जो ड्रग्स हैं वो आपने नाम याद रखने हैं। मीथोट्रेक्सेट है, साइक्लोफॉस्फामाइड है और फाइव फ्लोरोयूरासिल है। इन्होंने ये निमोनिक बना के आपको दिया हुआ है सी एम एफ, ठीक है, साइक्लोफॉस्फामाइड, मीथोट्रेक्सेट और फाइव फ्लोरोयूरासिल। इसके अलावा जो मॉडर्न आ गई हुई हैं उसमें एंथ्रासाइक्लिन्स हैं, in which we have the doxorubicin, and newer agents जिसमें हर टू पॉजिटिव रिसेप्टर्स होते हैं उनके लिए ट्रांसटूजुमैब, ट्रस्टूजुमैब, ठीक है। तो ये हमारी होती हैं 5 फ्लोरोयूरासिल, साइक्लोफॉस्फामाइड और मेथोट्रेक्सेट, डॉक्सोरुबिसिन एंड ट्रस्टुजुमैब। फिर हार्मोनल थेरेपी है, इसमें we have the, मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर प्री मीनोपॉजल है तो उसमें आप टेमोक्सीफेन देंगे, एंटी एस्ट्रोजन ड्रग, और अगर पोस्ट मीनोपॉजल है तो उसमें आप एनास्ट्रोजोल देंगे और हार्मोनल थेरेपी आपकी 5 साल तक चलेगी। What is axillary clearance, where it is needed? तो एक्सिलरी क्लियरेंस क्या होती है, जिसमें हम एक्सिलरी लिम्फ नोड्स रिमूव करते हैं, फैट रिमूव करते हैं। तो स्टेज 1 और 2 होती है, उसमें अगर हमें लिम्फ नोड्स जो हैं वो पॉजिटिव मिल जाते हैं तो हम सेंटिनल लिम्फ नोड्स बायोप्सी लेते हैं और फिर एक्सिलरी क्लियरेंस करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमें सेंटिनल लिम्फ नोड्स जो हैं वो नेगेटिव मिलते हैं या नोड्स पॉसिबल पल्पेबल नहीं होते, फिर एक्सिलरी क्लियरेंस का कोई फ़ायदा नहीं है। तो अगर हमें नोड्स जो हैं वो पैल्पेट होते हैं कि हाँ नोड्स पैल्पेबल हैं और सेंटिनल लिम्फ नोड्स बायोप्सी देखिए पॉजिटिव मिलते हैं तो इनकी एक्सिलरी क्लियरेंस करेंगे स्टेज 1 और 2 में। अगर हमें नहीं मिलते तो एक्सिलरी क्लियरेंस नहीं करनी, ठीक है। ज़्यादातर मैंने आपको बताया कि जो हम करते होते हैं वो लेवल 2 तक रिमूव करते हैं, जो कि मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टमी में हमने देखा है, जिसमें हम लेवल 2 लिम्फ नोड जब रिमूव करेंगे तो तकरीबन 5 से 30 जो लिम्फ नोड्स हैं वो रिमूव हो जाएंगे उसके पेशेंट के, और बहुत अच्छा प्रोग्नोसिस है इसका। तो स्टेज 2 की समझ आई है हमने कैसे करना है कि सबसे पहले we have the breast conservation surgery, then we have the mastectomy जिसमें हमने सिंपल मैस्टेक्टमी देखी है और एक्सटेंडेड देखी है और जो है मॉडिफाइड रेडिकल देखी है, और इसके अलावा जो है हमने देखा है कि रिकंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे, कीमोथेरेपी में कौन सी ड्रग्स हैं, हार्मोनल थेरेपी में कौन से हैं, और सेंटिनल लिम्फ नोड बायोप्सी कब लेंगे और कब करेंगे एक्सिलरी क्लियरेंस। स्टेज 3 और 4 का बहुत आसान है कि स्टेज 3 जो है उसको हम मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टमी कर देते हैं और उसके बाद एडजुवेंट कीमोथेरेपी दे देते हैं और हार्मोनल थेरेपी और पॉजिटिव केसेस में दे देते हैं। और स्टेज 4 में तो जी जब भी हमारी स्टेज बहुत ज़्यादा हो जाए तो उसमें तो हमारी पैलिएटिव थेरेपी चलती है, उसमें सर्जरी जो है ना वो हम एज सच नहीं करते होते हैं, ठीक है। तो उसमें कोई काम स्टेज 4 में तो कोई फ़ायदा ही नहीं है ना सर्जरी करने का। तो इसमें जो है हम टोटल मैस्टेक्टमी करते हैं जिसमें फंजेटिंग ग्रोथ जो होती है उसको रिमूव करते हैं, जिसको कहते हैं टॉयलेट मैस्टेक्टमी। जो ग्रोथ है फजूल किस्म की बनी होती है ना, स्टेज इतना बड़ा हो गया था, मैस इतना बड़ा हो गया, 5 सेंटीमीटर से भी बड़ा, उस फंजेटिंग ग्रोथ को जस्ट रिमूव कर देते हैं। अदरवाइज़ फ़ायदा कोई भी नहीं है क्योंकि पूरी बॉडी में तो स्प्रेड हो गया हुआ है। तो हार्मोनल थेरेपी जो है वो हम देते हैं, हार्मोनल रिसेप्टर पॉजिटिविटी। उसके बाद कीमोथेरेपी, वही हमने देख लिया कि CMF है या फिर सी एम एफ जिसमें साइक्लोफॉस्फामाइड है, मीथोट्रेक्सेट, फ्लोरोसिल, फाइव है और हमारे पास एंथ्रासाइक्लिन्स हैं और ट्रेस्टुजुमैब है, ठीक है। और रेडियोथेरेपी मतलब कीमोथेरेपी, हार्मोनल हार्मोनल थेरेपी और रेडियोथेरेपी से हम काम चलाते हैं। जस्ट पेशेंट की जो है ना वो पैलिएटिव थेरेपी चलती है। अगर चेस्ट में चला गया सारा मेटास्टेसिस हो गया है तो प्लूरल इफ्यूजन का ट्रीटमेंट करते हैं, ड्रेनेज और प्लूरोडेसिस है। और अगर ब्रेन एडिमा हो गया तो उसको स्टेरॉइड से ठीक करते हैं, ठीक है। मतलब जस्ट हमने उसको ट्रीट करना होता है। तो ये थी हमारी जो है ना इसकी चीज़। सो इसमें देखें कि उन्होंने पूछा है how will you manage the patient, what is the stage of the cancer, ठीक है। तो इसमें क्योंकि फोर सेंटीमीटर मैस है ना, तो हमने बताया था टू टू फाइव सेंटीमीटर होगा, टी टू होगी। No axillary lymph nodes palpable मतलब एन ज़ीरो है, नो एविडेंस ऑफ मेटास्टेसिस मतलब एम ज़ीरो है। तो टी टू एन ज़ीरो और एम टू एम ज़ीरो क्या होता है, स्टेज टू होती है। तो this is stage two. Management कैसे करेंगे, काउंसलिंग ऑफ द पेशेंट करेंगे, मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टमी हम करेंगे। इसके अलावा हम जो है अगर डक्ट्स को रिमूव करना है तो माइक्रोडोटेक्टमी होती है। और मैनेजमेंट ने इसकी आप ट्रिपल असेसमेंट करके ना मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टमी लिखते हैं। इसके साथ साथ आप लिखते हैं कि कीमोथेरेपी में ये ड्रग्स दे दूँगा, हार्मोनल थेरेपी में ये ड्रग्स दे दूँगी और रेडियोथेरेपी में जो है ना रेडियोथेरेपी कर दूँगा। तो इस तरह से हमारा हो जाता है। उसमें रिसेंट एडवांसेस जो है उसमें क्या है कि हमारे जो आजकल आए हुए हैं वो ट्रस्टुजुमैब है। इसके अलावा जो है we have the बेवासिज़ुमैब और इसके अलावा we have the C D को C D C K four C D K six inhibitors हैं, ये सारे आए हुए हैं आजकल। तो ये टायरोसिन काइनेज इनहिबिटर्स भी आजकल हम यूज़ कर रहे हैं और ये सब कुछ, ठीक है। उसके बाद आ जाता है फोर्टी ईयर्स ओल्ड फीमेल। मैं आपको इसको नेक्स्ट पार्ट से जो है ना क्वेश्चंस करवाती हूँ।